नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है mjt education में। दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यूनाइटेड नेशंस की एक रिपोर्ट के बारे में। तो यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस के द्वारा अपनी एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी गई है पॉपुलेशन को लेकर, और उन्होंने बताया है कि 2023 के अंदर India China को पीछे छोड़कर सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बनने वाला है। यहाँ पर आप न्यूज़ देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं India to surpass China as most populous country in 2023। तो उन्होंने बताया है कि 2023 के अंदर ही China को पीछे छोड़कर वर्ल्ड्स मोस्ट पॉपुलस कंट्री यानी कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश बनने वाला है। और ये रिपोर्ट इन्होंने प्रस्तुत करी है world population day के ओकेजन पर। अब world population day 11 जुलाई को ही सेलिब्रेट किया जाता है, तो इसके बारे में भी हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। साथ में इस रिपोर्ट में और क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं उन सभी के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और यदि आपने अभी तक mjt education को Subscribe नहीं किया है तो अभी कर दीजिए, जिससे इसी तरह की ट्रेंडिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हुए सबसे पहले जान लेते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हमें बताई गई हैं। तो दोस्तों इसमें बताया गया है कि जो पॉपुलेशन है, पूरे वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो मिड नवंबर तक यानी कि नवंबर 2022 तक ये 8 बिलियन तक पहुंचने वाली है, और 2030 तक ये 8.5 बिलियन हो जाएगी, और इसके बाद 9.7 बिलियन हमें देखने को मिलेगी 2050 तक। तो इस तरह से पॉपुलेशन की जो ग्रोथ है वो होने वाली है, पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन की यहाँ पर बात करी जा रही है। और इसके बाद इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जो पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड की वो स्लो रेट से बढ़ रही है वर्ल्ड वॉर टू के बाद, यानी कि वर्ल्ड वॉर टू के पहले जो पॉपुलेशन है वो थोड़ी अच्छी रेट से बढ़ रही थी, लेकिन अब जो रेट है वो थोड़ी कम हो चुकी है। और यहाँ पर इसकी पीक हमें देखने को मिल सकती है 10.4 बिलियन जो लोग हैं, इन लोगों की जनसंख्या इतनी देखने को मिल सकती है हमें 2080 के दशक में। तो ट्वेंटी एटीज़ के आसपास मान लीजिए, उससे पहले या फिर उसके बाद दो हज़ार छियासी सतासी इस तरह से किसी भी हमें ईयर में जो पॉपुलेशन है उसकी पीक देखने को मिल सकती है। और इसके बाद जो पॉपुलेशन है वो इस तरह की बनी रहेगी और इक्कीस सौ तक इसी तरह की ये पॉपुलेशन बनी रहेगी, जिसके बाद से हमें पॉपुलेशन कम होती हुई नज़र आएगी। तो ये अनुमान लगाया गया है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा, उन्होंने एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी है, उसमें बताया गया है। इसके अलावा दोस्तों इंडिया के बारे में कहा गया है कि जो इंडिया है वो 2023 के अंदर ही China को सरपास कर जाएगा। मतलब 2023 के अंदर इंडिया की पॉपुलेशन China की पॉपुलेशन से ज़्यादा हो जाएगी और इंडिया वर्ल्ड की मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन जाएगा, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश भारत बन जाएगा। इसके अलावा दोस्तों more than half of the population यानी कि पूरे विश्व की आधी से ज़्यादा जो पॉपुलेशन है वो केवल आठ देशों के अंदर ही सीमित होकर रह जाएगी। मतलब आठ देशों के अंदर हमें इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन मिलेगी जो कि पूरे विश्व की आधी होगी। तो फिफ्टी परसेंट तक पॉपुलेशन हमें दो हज़ार पचास तक इन देशों के अंदर देखने को मिलेगी, जिनमें एक तो इंडिया है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं Democratic Republic of Congo, Egypt, Ethiopia, Nigeria, Pakistan, Philippines and Tanzania, जिनमें मोस्टली अफ्रीकन कंट्रीज हैं जो कि लो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। और इन्हीं आठ देशों के अंदर हमें पूरे विश्व की 50 परसेंट पॉपुलेशन देखने को मिलेगी 2050 तक। अब यहाँ पर आप एक बात देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर China का नाम नहीं है। अब China का नाम क्यों नहीं है? क्योंकि China की जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी तेज़ी से घटने वाली है। अभी हम देख रहे हैं कि China मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन China की है, लेकिन यहाँ पर आप नहीं देख पा रहे हैं। तो China की पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से घटने वाली है इसके बाद भी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और चीज़ें बताई गई हैं कि जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड वाला जो इलाका है वहाँ की पॉपुलेशन भी उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ेगी, लेकिन ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। इसके अलावा नॉर्दर्न अफ्रीका।
वेस्टर्न एशिया और ओशिनिया, यहाँ की जो रीजन्स हैं इनमें भी पॉपुलेशन की ग्रोथ देखने को मिलेगी, लेकिन स्लोअर ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके अलावा ईस्टर्न और south eastern Asia, central and southern Asia, Latin America, Caribbean और यूरोप और नॉर्थ अमेरिका, यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो 2100 तक अपने पीक पर पहुंच जाएगी। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ें और जानें तो यहाँ पर हमें इंडिया के बारे में बताया गया कि इंडिया के बाहर जो माइग्रेंट गए हैं, इंडिया उन 10 कंट्रीज़ में से एक है जिनमें से सबसे ज़्यादा माइग्रेशन हो रहे हैं। यहाँ पर 2010 से 2021 के बीच में जो 10-11 साल का समय है उसमें इंडिया से काफ़ी ज़्यादा माइग्रेशन देखने को मिला है। लगभग 1 मिलियन लोग इंडिया से बाहर गए हैं, जिनमें जो मोस्ट ऑफ the लोग हैं, सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है जो बाहर जाने वाली है वो है टेम्प्रेरी लेबर मूवमेंट्स, मतलब कि जो श्रमिक हैं उनका माइग्रेशन सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो नेट आउटफ्लो है, मतलब सबसे ज़्यादा माइग्रेंट जो जिस देश से बाहर गए हैं उसका नाम है पाकिस्तान। तो पाकिस्तान की स्थिति वैसे ही ज़्यादा ख़राब है, यहाँ से लोग बाहर कर बाहर जा रहे हैं, उसका कारण भी वही हो सकता है, कई सारे आतंकवादी हमले, इसके अलावा वहाँ की इकोनॉमिक कंडीशंस ख़राब हैं, पॉलिटिकल सिचुएशन भी वहाँ पर स्टेबल नहीं है। तो इसी कारण से यहाँ पर पाकिस्तान से लगभग 16.5 मिलियन जो माइग्रेंट हैं वो बाहर जाते हुए दिखाई दिए हैं। इसके अलावा दोस्तों सीरिया, वेनेजुएला और म्यांमार ऐसे देशों में से भी कई सारे लोग माइग्रेट माइग्रेशन कर गए हैं और वो बाहर जा चुके हैं। यहाँ पर जो मेन कारण है वो बताया जा रहा है इनसिक्योरिटी और कॉन्फ्लिक्ट। तो ये तीनों की तीनों देश ऐसे हैं जहाँ पर भी पॉलिटिकल सिचुएशन सब स्टेबल नहीं है और यहाँ की जो जो गवर्नमेंट्स हैं वहाँ पर भी उनकी कंडीशंस स्टेबल नहीं है। तो यही कारण हो सकता है कि इन तीनों देशों से ज़्यादा से ज़्यादा माइग्रेशन होने को मिल रही हैं। इसके अलावा जो सीरिया है वहाँ पर तो कई सारे आतंकवादी हमले भी देखने को मिल, मिल रहे हैं। तो इन्हीं कारण से जो एक इनसिक्योरिटी के चलते यहाँ से लोग पलायन कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ है वो घट गई है, 71 ईयर्स देखने को मिली है 2021 के अंदर। जबकि हम प्री कोरोना टाइम की बात करें, 2019 की बात करें तो यहाँ पर जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ थी वो थी 72.8। और इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो माना जा रहा है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। तो दोस्तों हम सभी ने कोविड नाइन्टीन का समय देखा था, हमने देखा था किस तरह से सिचुएशंस बनी थी, लॉकडाउन लगे थे और स्वाभाविक सी बात है कि इस समय के बाद जो लोग हैं उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कम होने की बात स्वाभाविक सी है। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है कि जो 46 ऐसी कंट्रीज़ हैं जो कि लीस्ट डेवलप्ड हैं, अब वहाँ पर डेवलपमेंट तो कम है लेकिन वहाँ की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ग्रोइंग कंट्रीज़ हैं इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन। तो ये जो कंट्रीज़ हैं इनके अंदर 2022 से 2050 मतलब इस समय के बीच में इनकी जो पॉपुलेशन है वो डबल होने वाली है, ऐसा इसमें बताया गया है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, ये जो कंट्रीज़ हैं ये सबसे ज़्यादा मतलब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और उनकी पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो ये बात यहाँ पर बताई गई है इस रिपोर्ट के अंदर। इसके अलावा दोस्तों अब world population day के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो world population day है इसको सेलिब्रेट किया जाता है ग्यारह जुलाई को। एवरी ईयर ग्यारह जुलाई को world population day को सेलिब्रेट किया जाता है to spread awareness across the globe about population issues. तो जो पॉपुलेशन से रिलेटेड जो इशूज़ हैं उनके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। 11 जुलाई को इसे सेलिब्रेट किया जाता है और हम देखते हैं कि जो पॉपुलेशन का मुद्दा है वो पूरे विश्व भर का बन चुका है और पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बढ़ रही है, जिसके कारण से हमें कई सारे बैड इम्पैक्ट्स हमारी सोसाइटी पर देखने को मिल रहे हैं। तो इनसे रिलेटेड जो इशूज़ हैं जैसे कि child marriage, gender equality, human rights, importance of family planning, इन सभी चीज़ों के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, लोगों को बताने के लिए इस पर्टिकुलर डे को सेलिब्रेट किया जाता है। अब इसकी theme मैं आपको बताऊँ तो इस वर्ष की जो theme है वो रखी गई है a universe of eight billion which expect a strong future for all, guaranteed freedom and decisions for all. तो यहाँ पर इस वर्ष की जो theme रखी गई है उसका मतलब ये है कि 2022 में जो पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन 8 बिलियन तक पहुंच चुकी है। अब 8 बिलियन में से पूरे के पूरे लोग ऐसे नहीं हैं जिन्हें अपने पूरे राइट्स मिल रहे हैं, जिन्हें जिनकी कंडीशंस बिल्कुल सही हैं और जो अपने हिसाब से अपनी इच्छा अनुसार अपने निर्णय ले पा रहे हैं। तो इसमें इसी बात पर जोर दिया गया है कि जो जो लोग हैं उन्हें अपने अधिकार मिले, ह्यूमन राइट के बारे में बात करी गई है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर लोगों की कंडीशंस को सुधारने के बारे में ये theme हमें बताती है कि किस तरह से जो इक्वालिटी है वो देखने को नहीं मिल रही है बिल्कुल भी। इसके अलावा पॉवर्टी, हंगर ऐसी सिचुएशंस हमें देखने को मिल रही हैं कई लो डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर, जिसके कारण से यहाँ पर ये जो theme है वो रखी गई है। इसके अलावा दोस्तों अब इसकी हिस्ट्री के बारे में बात करें तो जो world population day है इसको ग्यारह जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है, जैसा कि मैंने आपको बताया। सबसे पहली बार नाइनटीन एटी नाइन में इसको स्टार्ट किया गया था, governing council of United Nations Development Programme U N D P के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया था। तो इस दिन को सेलिब्रेट करने का मतलब था कि 11 जुलाई 1987 को 5 बिलियन पॉपुलेशन पहुंच चुकी थी। पूरे विश्व भर की जो पॉपुलेशन है वो 5 बिलियन हो गई थी, जिसके कारण से तभी से इसको स्टार्ट किया गया जब से इसकी जो पॉपुलेशन है वो 5 बिलियन को क्रॉस कर गई थी और तब से ये regularly every year year by year मनाया जाने लगा। तो 11 जुलाई को ये पर्टिकुलर डे सेलिब्रेट किया जाता है। और यहाँ पर पूरे विश्व भर में इन्हीं इश्यूज़ को अवेयरनेस फैलाने के लिए, जो पॉपुलेशन रिलेटेड इश्यूज़ हैं उनके बारे में लोगों को बताने के लिए, फैमिली प्लानिंग की इंपॉर्टेंस लोगों को बताने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें थी जो इस रिपोर्ट के बारे में और world population day के बारे में जो मैंने आपको बताई। तो उम्मीद है आप सारी चीज़ें समझ पाए होंगे और काफ़ी ज़्यादा नॉलेज यहाँ से गेन कर पाए होंगे। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारे वीडियोज़ के लेटेस्ट अपडेट मिल जाएंगे, फ्री पी डी एफ्स मिलेंगे, फ्री क्विजेज मिलेंगी, जहाँ पर आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यदि आप ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर एमजेटी कर, कर, mjt education आपके लिए लाया है जीएस और साइंस के कंप्लीट बैचेस, जहाँ पर आपको करंट अफेयर्स भी पढ़ाए जाएंगे मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में। तो यदि आप इनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी कर सकते हैं, इनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और यदि आपका कोई डाउट है तो वो भी आप पूछ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको एक नंबर दिया है, वहाँ पर आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करके अपने डाउट्स को सॉल्व करवा सकते हैं। तो जल्दी से जल्दी आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि जो रेट है ये कभी भी बढ़ सकती है। यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज क्लासेस मिलती हैं, डिटेल्ड पीडीएफ मिलते हैं, प्रैक्टिस सेट मिलते हैं जहाँ पर आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और आपको स्ट्रेटजी भी बताई जाती है जिससे कि आप अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। इसके अलावा यदि आपने अभी तक इस हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं by searching M J T current affairs and G K app on the Play Store. यहाँ पर आपको ये सारी की सारी चीज़ें मिलती हैं, जहाँ पर आपको मॉक टेस्ट के साथ में क्विज मिलती हैं, वीडियोज़ मिलती हैं, पीडीएफ्स मिलते हैं, मटेरियल, कई सारी चीज़ें हमें यहाँ पर मिल जाती हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो यदि पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए और यदि अभी तक आपने mjt education को Subscribe नहीं किया है तो अभी Subscribe कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।